हेलो दोस्तों, welcome to sleepy classes. तो आज के सेशन में हम 5 सवाल यहाँ पर डिस्कस करेंगे Economy के। थोड़ा सा प्रैक्टिस बेस्ड आपके लिए सेशन यहाँ पर बनाया गया, थोड़ा स्टैटिक सवाल हम यहाँ पर ज़्यादा फोकस करेंगे। चलिए तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले सवाल से। कुछ इंपॉर्टेंट कर्व से रिलेटेड आपके दो स्टेटमेंट्स यहाँ पर दी गई हैं, बताना इनमें से कौन कौन से स्टेटमेंट्स यहाँ पर करेक्ट हैं। पहले मैं करें आपके फिलिप्स कर्व के हिसाब से वो इलस्ट्रेट करता है relationship between the unemployment and inflation. Second में कहा जा रहा है अगर हम लाफर कर्व को यहाँ पर देखें तो जैसे जैसे टैक्स रेट बढ़ता हुआ देखने को मिलता है तो टैक्स रेवेन्यू भी आपका कंटिन्यूसली राइज करता जाता है। तो ये दो स्टेटमेंट दी गई हैं, बहुत सिंपल सा सवाल है, थोड़ा सोचिए और करेक्ट आंसर यहाँ पर मार्क कीजिए। तो बेसिकली फिलिप्स कर्व में हम यही बात करते हैं कि भैया आपका जो इन्फ्लेशन और जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है उन दोनों के बीच में इनवर्स रिलेशनशिप यहाँ पर देखने को मिलता है, राइट। कि भैया जिस प्रकार से अगर आपकी अनएम्प्लॉयमेंट रेट कम होती जाएगी तो उस वजह से आपका जो इन्फ्लेशन रेट है वो यहाँ पर बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। कि मतलब यदि आपके एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर बढ़ता हुआ देखने को मिलता है तो उसकी वजह से आपका इन्फ्लेशन भी यहाँ पर बढ़ता हुआ देखने को मिलता है, right. Apart from that second के बारे में अगर हम बात करें, लाफर कर्व के बारे में अगर यहाँ पर बात करें, so according to the Laffer curve जैसे जैसे आपका टैक्स रेट बढ़ता जाता है तो टैक्स रेवेन्यू डेफिनेटली इंक्रीज करता है, but after a certain point of time जो आपका टैक्स रेट बहुत ज्यादा बढ़ गया है उसके बाद आपका जो टैक्स रेट टैक्स रेवेन्यू वो आपका फॉल करना शुरू कर जाता है। ऐसा लाफर कर्व में हमें दिखाई देता है। और जो जाहिर सी बात भी है, अगर टैक्स रेट बहुत ज्यादा सरकार इंपोज करेगी तो डेफिनेटली वहां पर लोग कोशिश करेंगे टैक्स को इवेड करने की, जिसकी वजह से आपका टैक्स रेवेन्यू फिर फॉल करना वहां पर शुरू कर जाएगा। जिसके लिए एक बहुत ही स्वीट स्पॉट यहां पर आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी रहता है हर एक गवर्नमेंट के लिए, जिसके बेसिस पर वो एक ऑप्टिमल टैक्सेशन रेट वहां पर चार्ज करके मैक्सिमम से मैक्सिमम रेवेन्यू वहां पर जनरेट कर सके। तो सेकंड स्टेटमेंट उसकी चलते आपकी यहां पर इनकरेक्ट देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से ए ऑप्शन हमारी यहां पर करेक्ट ऑप्शन है। तो फिलिप्स कर्व आपका एक शॉर्ट टर्म रिलेशनशिप यहां पर डिस्क्राइब करता है inflation rate as well as आपका जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है उन दोनों के बीच में। आपके लिए एक सिंपल सा सवाल यहाँ पर क्या है, हालांकि ये चीज हम अपने स्टैटिक पोर्शन में भी डिस्कस करते हैं, क्या फिलिप्स कर्व आपका लॉन्ग टर्म सिनेरियो में इसी तरीके का रिलेशनशिप यहाँ पर एस्टैब्लिश करता हुआ देखने को मिलता है, और कौन ऐसे इकोनॉमिस्ट थे जिन्होंने इस पर्टिकुलर फिलिप्स कर्व को यह कहा था कि लॉन्ग रन में ऐसा रिलेशनशिप इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट के बीच में देखने को नहीं मिलेगा? तो थोड़ा सोच के कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर मार्क कीजिएगा। चलिए, लाफर कर्व के बारे में मैंने आपको पहले बताया, आपका इन्वर्टेड यू शेप का रिलेशनशिप यहां पर देखने को मिलता है between the tax rate as well as tax revenue, कि भैया जैसे जैसे आपकी ग्रोथ यहां पर देखने को मिलेगी टैक्स रेट बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। सो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड आएगा जब आपका मैक्सिमम आप टैक्स रेवेन्यू यहां पर चार्ज कर पाओगे, but after certain period of time जैसे आपका टैक्स रेट और यदि यहां पर बढ़ाना शुरू कर दिया जाए तो उस केस में आपका टैक्स रेवेन्यू फिर डिक्लाइनिंग स्टेट पर यहां पर चला जाएगा, राइट। चलिए, तो ये बेसिस का पॉइंट यहां पर आपको ध्यान रखना है।
एंड अपार्ट फ्रॉम that ये भी जरूरी रखिए कि भैया अगर आप एक्सेसिवली हाई टैक्स रेट्स यहाँ पर चार्ज करते हैं तो डेफिनेटली उसकी वजह से आपकी जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है आप उसे डिस्करेज कर देंगे, इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं हो पाएगी तो भैया टैक्स कैसे कलेक्ट करेंगे, राइट। तो उसकी वजह से आपका ये डाउनफॉल वाला ट्रेंड फिर यहाँ पर देखने को मिलेगा। चलिए अगला सवाल यहाँ पर देखते हैं, इंक्रीमेंटल कैपिटल आउटपुट रेशियो। देखो सारे क्वेश्चन ना ऐसे थोड़े स्टैटिक पोर्शन से रिलेटेड है, कोई ऐसा हम आजकल कोई out of the blue current affair का सवाल डिस्कस नहीं करेंगे, ऐसे सवाल हैं जो कि कई बार पूछ लिए जा सकते हैं, राइट। तो incremental capital output ratio basics में हम डिस्कस करते हैं, राइट। तो यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं, चार स्टेटमेंट्स, बताना है इनमें से कितनी स्टेटमेंट्स, how many statements यहाँ पर करेक्ट हैं, ठीक है जी। तो पहले मैं कह रहे हैं आपका जो high capital output ratio ICOR वो इंडिकेट करता है more efficient use of capital for generating additional output. Second कह रहे हैं अगर आपका कम ICOR देखने को मिल रहा है तो मतलब generally preferred as it signifies a more productive economy. तो क्या लगता है आपको इन दोनों में से बताइए। थर्ड में कह रहे हैं भैया अगर आपकी इंक्रीज्ड गवर्नमेंट स्पेंडिंग देखने को मिले इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के ऊपर तो डेफिनेटली उसकी वजह से it will always lead to decrease in ICOR। Fourth में कहा जा रहा है कि high ICOR can be a consequence of under utilization of existing capital stock. तो क्या लगता है आपको इन चार स्टेटमेंट्स में से कौन सी स्टेटमेंट है जो कि यहां पर करेक्टली बताई गई है? इंक्रीमेंटल कैपिटल आउटपुट रेशियो मतलब आप कितना कैपिटल इन्फ्यूज करके कितना आउटपुट में चेंज देख पा रहे हैं। तो मतलब सिंपल तरीके से क्या हम ये रेशियो कैसे निकाल पाएंगे कि चेंज इन कैपिटल कितना किया गया है divided by change in output. तो फॉर श्योर हमारा ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा कि कम से कम कैपिटल में चेंज लाते हुए मैक्सिमम से मैक्सिमम आउटपुट में यहां पर चेंज लेके आना है। सो डेफिनेटली ICOR की वैल्यू जितनी कम रहे उतनी प्रेफरेंशियल हमारे लिए है कि भैया उतना बेटर हमें रिजल्ट देखने को मिलेगा कि कम कैपिटल हम यहां पर इन्फ्यूज कर रहे हैं अपनी Economy में और ज्यादा हमें आउटपुट में चेंज देखने को मिल रहा है, राइट। तो पहली स्टेटमेंट जो कह रही कि भैया आपका हायर ICOR indicate करता है ज्यादा एफिशिएंट यूज ऑफ कैपिटल, तो भैया नहीं, ये तो आपकी गलत पॉइंट यहां पर होगी, क्योंकि अगर हम सिंपली फॉर्मूले को यहां पर देखें तो भैया उसके हिसाब से कम ICOR हमारा रिप्रेजेंट करता है कि कैपिटल का अच्छे तरीके से यूज किया जा रहा है, जो कि सेकंड स्टेटमेंट में यहां पर करेक्टली बताया गया है। थर्ड में हम कह रहे हैं कि अगर सरकार की स्पेंडिंग यहां पर बढ़ती हुई देखने को मिले इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के केस में, बट उसके चलते हमेशा आपका ICOR कम देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि अगर हम ऐसा कोई प्रोजेक्ट कंसिडर कर रहे हैं भैया जो कि पोरली मैनेज्ड है, ढंग से वहां पर प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन नहीं हो पा रही है, मॉनिटरिंग नहीं हो पा रही है, कैपिटल का यूटिलाइजेशन ढंग से नहीं हो रहा है, तो जरूरी नहीं है कि हर बार अगर सरकार की स्पेंडिंग बढ़ रही है तो उसकी वजह से ICOR में कम हमें वैल्यूज देखने को मिलेंगी, नहीं, बढ़ती हुई भी देखने को मिल सकती है जहां पर कैपिटल आपका ढंग से यूटिलाइज ना हो एंड बहुत ज्यादा कैपिटल इन्फ्यूज करने पर भी आउटपुट पे ऐसा कोई खास चेंज देखने को ना मिले, ठीक है, जिसकी वजह से ICOR की वैल्यू डेफिनेटली वहां पर बढ़ेगी, राइट। तो ये आपकी स्टेटमेंट यहां पर गलत होगी। फोर्थ में कह रहे हैं कि अगर आपका हाई ICOR रहेगा तो डेफिनेटली वो किस चीज का कॉन्सिक्वेंस है कि जो आपका एग्जिस्टिंग कैपिटल स्टॉक था, कि जो आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल कैपिटल था, आपने उसकी ढंग से यूटिलाइजेशन नहीं की, वो अंडर यूटिलाइज वहां पर देखने को मिला, ठीक है। तो ये इसके हिसाब से यहां पर सेकंड और फोर्थ स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है, जिसके चलते बी ऑप्शन हमारी यहां पर करेक्ट ऑप्शन देखने को मिल रही है।
राइट। चलिए, तो वही आपसे इन चार स्टेटमेंट्स की एक्सप्लेनेशन यहां पर आपको दे दी गई है, प्लीज एक बार एक्सप्लेनेशन में जाके जरूर इसे गो थ्रू कीजिएगा। अगला सवाल यहां पर देखते हैं, बहुत सिंपल सा external sector related balance of invisibles. तो दो स्टेटमेंट्स यहां पर दी गई हैं, बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट है। पहले मैं कह रहे हैं जो आपका पॉजिटिव बैलेंस ऑफ इनविजिबल्स है वो गारंटी करेगा कि हमारा करंट अकाउंट में हमेशा सरप्लस रहे। सेकंड में कह रहे हैं जो आपके बैलेंस ऑफ इनविजिबल्स हैं उसमें आपकी जो टूरिज्म से अर्निंग्स आएंगी या जो भी आपके गिफ्ट्स रिसीव कर रहे हैं, डोनेशंस, रेमिटेंसेस, वो सारे आपके बैलेंस ऑफ इनविजिबल्स में कंसिडर किए जाते हैं। थोड़ा सोचिए और करेक्ट आंसर यहाँ पर मार्क कीजिए कि बैलेंस ऑफ इनविजिबल्स से रिलेटेड इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सी करेक्ट है। तो देखिए बैलेंस ऑफ इनविजिबल्स मतलब कि भैया पहली बात बैलेंस ऑफ विजिबल्स का मतलब हुआ कि जो आपका जितना भी गुड्स का ट्रेड यहां पर हो रहा है, राइट, तो जितना भी हमारा ट्रेड होता है, जितनी भी हमारी ट्रांजैक्शंस आपस में एक्सचेंज होती हैं किसी और देश के साथ, हम उन्हें रिकॉर्ड किस में करते हैं, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स में। बैलेंस ऑफ पेमेंट्स के दो हमारे अकाउंट्स रहते हैं, एक आपका करंट अकाउंट रहता है, second one is your capital account, right. Current account के केस में हम क्या कहते हैं कि भैया इसमें जितनी भी आपकी ट्रांजैक्शंस वो कंसिडर की जाएंगी जो कि उसी टाइम सेटल हो रही हैं, जिनकी फ्यूचर ऑब्लिगेशन नहीं है। कैपिटल अकाउंट में कौन सी ट्रांजैक्शंस आएंगी जिनकी फ्यूचर ऑब्लिगेशन क्रिएट हो सकती है भाई, राइट। तो करंट अकाउंट में आपके फिर दो वहां पर एक और कैटेगराइजेशन यहां पर आ जाएगी, एक आपका विजिबल का और एक आपका इनविजिबल का। विजिबल में कौन से आ रहे हैं भैया, जो आपके गुड्स का ट्रेड हो रहा है, उसके अलावा जितनी भी बाकी ट्रांजैक्शंस हो रही है वो आपकी इनविजिबल्स में यहां पर आएंगी। तो इनविजिबल्स में अगर हमारा पॉजिटिव बैलेंस देखने को मिल रहा है कि हम ज्यादा पैसा यहां पर रिसीव कर रहे हैं, कम पैसा बाहर जाके भेज रहे हैं, ठीक है, तो जरूरी नहीं कि उसके हिसाब आपके पूरे करंट अकाउंट का पॉजिटिव यहां पर सरप्लस देखने को मिले, ऐसा जरूरी नहीं, क्योंकि हमारा इनविजिबल्स में पॉजिटिव यहां पर बैलेंस देखने को मिलता है, बट फिर भी because visibles में हमारा यहां पर बहुत ज्यादा मेजर डेफिसिट है, जिसकी वजह से हमारा करंट अकाउंट भी डेफिसिट में देखने को मिलता है। तो भैया गारंटी तो कोई नहीं है, जिसके चलते पहली स्टेटमेंट तो करेक्ट होगी। सेकंड में बिल्कुल करेक्टली यहां पर बताया गया कि आपके बैलेंस ऑफ इनविजिबल्स में ये सभी चीजें यहां पर इंक्लूड की जाती हैं, जिसके चलते ए ऑप्शन ही हमारी यहां पर करेक्ट ऑप्शन है, राइट। तो इसी तरीके से आपकी बेसिक सी कैटेगराइजेशन यहां पर आपको मेंशन कर दी गई है। प्लीज एक बार इसे जरूर अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इस तरीके की जो बेसिक पॉइंट्स रहते हैं, बेसिक फैक्ट्स रहते हैं, या बेसिक कॉन्सेप्ट ही कह लीजिए इस चीज को कि भैया आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट में कौन कौन सी चीजें इंक्लूड की जाती हैं, क्या उसका इंपैक्ट पड़ता है ओवरऑल आपके दोनों अकाउंट्स के ऊपर, be it current account be it capital account, दोनों के केस में क्या कन्वर्टिबिलिटी है। तो चलो लगे हाथ ये भी बता दो करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट के केस में कन्वर्टिबिलिटी का क्या स्टेटस है करंटली इंडिया में चल रहा है, राइट। तो ऐसे पॉइंट्स अगर आपके रिवाइज रहेंगे, अच्छे तरीके से आप उनको पढ़ते रहेंगे, तो डेफिनेटली आपको बेटर रिजल्ट्स भी देखने को मिलेंगे, ठीक है जी। चलिए अगला सवाल यहां पर देखते हैं। प्रेफरेंस शेयर से रिलेटेड चार स्टेटमेंट्स आपको यहां पर दी गई है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट को यहां पर फाइंड आउट करने के लिए कहा गया है। पहले में कह रहे हैं जो आपके प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स हैं, they have a preferential right over the equity share holders to receive dividends. Second में कहा जा रहा है कि भैया जो आपके प्रेफरेंस शेयर्स है टिपिकली कैरी करते हैं fixed rate of dividend. Third में कह रहे हैं जो आपके प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स हैं वोटिंग राइट्स उनके पास डेफिनेटली यहां पर देखने को मिलते हैं कंपनी में। और फोर्थ में कह रहे हैं कि भैया कंपनी ऑब्लिगेटेड है कि यहां पर प्रेफरेंस डिविडेंड पहले पे करना है then paying the any dividend to the equity share holders, ठीक है। तो ये चार स्टेटमेंट्स दी गई, इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहां पर फाइंड आउट करने के लिए आपको कहा गया है।
तो देखो अगर ए और डी ऑप्शन यहां पर देखी जाए, इस क्वेश्चन को डालने का ऑब्जेक्टिव ये भी था कि ए और डी ऑप्शन अगर आप देखें काफी हद तक मिलती जुलती बात कर रहे हैं, जस्ट that आपको तोड़ मरोड़ के अलग तरीके से बताई गई है, ठीक है, कि एक तरीके से सिमिलर पॉइंट यहां पर रखा गया है। जो आपके प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स हैं, प्रेफरेंशियल राइट है उनका, मतलब फर्स्ट राइट है कि यहां पर वो इक्विटी शेयर होल्डर्स के अगर कंपेयर किया जाए तो डेफिनेटली उन्हें पहले यहां पर डिविडेंड मिलेगा। वही पॉइंट आपको फोर्थ स्टेटमेंट में भी कहा गया है, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट्स तो यहां पर करेक्ट हुई। बची बात बी और सी के बारे में, तो भैया प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स के बारे में जब भी हम बात करते हैं तो हम उनके केस में क्या कहते हैं कि भैया उनके पास वोटिंग राइट्स अवेलेबल नहीं है और जनरली प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स ये चीज प्रेफर करते हैं। अब देखो बहुत ज्यादा प्रेफरेंस यहां पर हो गया, बट एक बार मुद्दे की बात यहां पर समझ लेते हैं कि प्रेफरेंस शेयर्स या प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स कौन से हैं। तो देखिए जब भी कोई नया स्टार्टअप अपने आप को कमर्शियलाइज करने की कोशिश करता है, उन्होंने प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट कर लिया है, सब कुछ उनका तैयार हो चुका है, प्रोटोटाइप तैयार हो चुका है, अब उसको एक तरीके से कमर्शियलाइज लेवल पे लेके जाना चाहते हैं, तो डेफिनेटली उन्हें वहां पर उस प्रकार का एक पूरा सेटअप क्रिएट करना पड़ेगा जो कि कैपिटल इंटेंसिव रहेगा, जिसके लिए वो इन्वेस्टमेंट के लिए जाएंगे, ठीक है। तो जब भी उनके द्वारा कोई इन्वेस्टमेंट राउंड वहां पर रेस किया जाएगा तो उस समय पर वो कम जितने भी इन्वेस्टर्स रहेंगे उनको कौन से शेयर्स देंगे। वहां पर अगर वो मात्र 1% या 2% की इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उस कंपनी में, तो उनके द्वारा कितना बहुत लिमिटेड वहां पर ओनरशिप देखने को मिलेगी, तो वो तो नहीं चाहेंगे कि भैया वो कंपनी के डे टू डे अफेयर्स में यहाँ पर उलझे रहें, इसीलिए उन्हें यहाँ पर प्रेफरेंस शेयर्स अलॉट किए जाते हैं कि सिंस आप सबसे पहले हमें यहाँ पर पैसा दे रहे हैं, आप सबसे पहले यहाँ पर शेयर होल्डर बन रहे हैं इक्विटी के लिए, तो उस केस में आपको प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट यहां पर की जा रही है, आपको प्रेफरेंस शेयर्स यहां पर अलॉट किए जा रहे हैं। बट उन प्रेफरेंस शेयर्स का फायदा आपके लिए क्या है कि भैया कल को कोई भी डिविडेंड प्रॉफिट कंपनी कमाती है, डिविडेंड्स आगे जाके शेयर होल्डर्स में बढ़ते हैं, तो उस केस में सबसे पहला हक प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का बनेगा कि उन्हें यहां पर डिविडेंड मिले, ठीक है। तो वही पॉइंट आपका बेसिकली फर्स्ट और फोर्थ स्टेटमेंट में कहा गया था और ये बिल्कुल करेक्टली मेंशन किया गया है कि फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड वहां पर मेंशन किया रखा होता है कि जितनी आपकी ओनरशिप रहेगी उसी हिसाब से आपका जितना भी डिविडेंड यहां पर बनता होगा वो आपको पहले से ही मेंशन कर दिया जाएगा। एंड सिंस ये जो पर्टिकुलर प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स हैं वो डे टू डे बिजनेस में बिल्कुल भी उलझना नहीं चाहते, इसीलिए अपने वोटिंग राइट्स को फॉरगो कर देते हैं कि चलो कोई बात नहीं, हमें सबसे पहले यहां पर पैसा मिल रहा है, हमारा पैसा यहां पर पूरा हो जाना चाहिए, ठीक है। इसीलिए सी ऑप्शन हमारी यहां पर करेक्ट ऑप्शन है कि ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। यूजुअली आपके वोटिंग राइट्स देखने को नहीं मिलते और कंपनीज एक्ट 2013 के हिसाब से भी यही पॉइंट वहां पर मेंशन किया गया है कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स के पास आपके वोटिंग राइट्स नहीं रहते, बट इसका मतलब ये नहीं कि उनको कभी मिलेंगे नहीं। ऐसा अगर कॉन्ट्रैक्ट या उनका जो भी वहां पर उस प्रकार की इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट साइन हो रहा है उसमें चीज मेंशन कर दी जाए कि आपको वोटिंग राइट्स भी यहां पर दिए जा रहे हैं, तो वो भैया अपने शेयर होल्डर्स के हाथ में कि किस तरीके से यहां पर प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को वोटिंग राइट्स देना चाहते हैं, नहीं देना चाहते हैं। बट एज पर अगर हम कंपनीज एक्ट देखें तो उस केस में आपका ये चीज मेंशन है कि इनके पास वोटिंग राइट्स नहीं रहेंगे, राइट। तो वही पॉइंट्स आपको यहां पर मेंशन भी किए गए हैं। चलिए अगला सवाल, लास्ट सवाल आज का हमारा एग्रीडेक्स से रिलेटेड, ठीक है। तो तीन स्टेटमेंट्स यहां पर आपको दी गई हैं। पहले में कह रहे हैं कि एग्रीकल्चरल फ्यूचर्स ट्रेडिंग इंडेक्स है, सेकंड में कह रहे हैं लॉन्च किया गया था बीएसई द्वारा, एंड थर्ड में यहां पर कहा जा रहा है कि भैया ये आपका इनकम्पास करता है 22 क्रॉप्स को जिनके लिए सरकार एमएसपी भी अनाउंस करती है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहां पर बताओ कि कौन कौन सी स्टेटमेंट यहां पर इनकरेक्ट है। तो बेसिकली यहां पर जो आपका एग्रीडेक्स है बिल्कुल सही तरीके से बताया गया, एक तरीके का इंडेक्स ये, जैसे हम सेंसेक्स और निफ्टी के बारे में यहाँ पर बात करते हैं, बट ये एनसीडेक्स द्वारा यहाँ पर रिलीज किया गया था, उनके द्वारा यहाँ पर ये लॉन्च किया गया था, ना कि बीएसई द्वारा, ठीक है। और ना ही इसमें आपकी 22 क्रॉप्स जो कि जिनके लिए एमएसपी अनाउंस किया जाता है उन्हें ये ट्रैक करता है, बट ये आपकी 10 क्रॉप्स को यहाँ पर ट्रैक करता है, उनके प्राइस मूवमेंट्स को यहाँ पर ट्रैक करता है, जिनका वैसे आपका कमोडिटीज के मार्केट में ट्रेड होते हुए भी देखने को मिलता है, ठीक है। तो पहला पॉइंट बिल्कुल सही है कि आपके जो एग्रीकल्चरल फ्यूचर ट्रेडिंग इंडेक्स के तरीके से आपका एग्रीडेक्स यहाँ पर काम करता है, जैसे आपका सेंसेक्स और निफ्टी यहाँ पर देखने को मिलता है। बट सेकंड और जो थर्ड स्टेटमेंट है वो यहाँ पर इनकरेक्ट है, जिसकी वजह से सी ऑप्शन हमारी यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन, क्योंकि इनकरेक्ट स्टेटमेंट ही आपसे यहाँ पर पूछी गई थी, ठीक है जी। तो इसमें आपकी अराउंड 10 लिक्विड कमोडिटीज हैं, उन 10 लिक्विड कमोडिटीज के नाम आपको यहाँ पर दे दिए गए हैं और एक तरीके से आपका इंडेक्स का यहाँ पर रोल निभाते हैं, जो कि लॉन्च किया गया था national commodity and derivatives exchange द्वारा 2020 में, ठीक है। तो बेसिक से पॉइंट्स यहाँ पर आपको दे दिए गए हैं, राइट। तो प्लीज एक बार इसे गो थ्रू कर लीजिएगा। सेबी का अप्रूवल इसके केस में यहाँ पर मिलना बाकी था, राइट, बट अब सेबी के जो FAQs हैं उसमें भी इसको ऐड कर दिया गया, तो मतलब सेबी ने भी इसको यहाँ पर मंजूरी दे दी गई है, ठीक है। तो ये बेसिक सा सवाल था एग्रीडेक्स से रिलेटेड। तो I hope 5 के 5 सवाल आपने ढंग से यहाँ पर अटेम्प्ट किए हो। जो भी आपका स्कोर रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिए, जो आपसे कुछ सवाल पूछे गए थे उनको भी जरूर वहाँ पर मेंशन कीजिएगा आपके कमेंट बॉक्स में। Apart from that marathon session already economy का हो चुका है, अगर आप नहीं देखा है अभी तक तो अभी तक आपको लिंक यहाँ पर सामने दिख जाएगा, टैप कीजिए इस लिंक पर और जाके अपना मैराथन कंप्लीट कीजिए। पिछले साल जितने भी आपके 2011 से लेकर 2023 तक के क्वेश्चंस हैं Economy से रिलेटेड, सभी का सोल्यूशन आपको वहां पर दिया रहा है, डिस्कशन वहां पर किया गया है, तो फॉर श्योर आपके लिए बहुत फ्रूटफुल सेशन रहेगा। चलिए, so that will be all, all the very best, have a good preparation.